Hello students, I am Hardik Sheta from Saraswat International Academy Vapi. आज हम standard 11 subject physics chapter number 5 laws of motion को आगे बढ़ाते हैं। तो आज हमें पढ़ना है फ्रिक्शन। <clears throat> ठीक है, फ्रिक्शन के तीन टाइप पढ़ने हैं, static friction, sliding friction, rolling friction. Sliding friction, friction को आप बोल सकते हो काइनेटिक फ्रिक्शन। ठीक है, तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं स्टेटिक फ्रिक्शन क्या है। अब वर्ड से ही आपको पता चल जाएगा कि स्टेटिक फ्रिक्शन का मतलब क्या रहा होगा। स्टेटिक मतलब कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है और तब फ्रिक्शन क्रिएट होता है। ठीक है, अब आप बोलोगे रेस्ट में है तब फ्रिक्शन कैसे क्रिएट हो सकता है, तो ये यहाँ पे समझते हैं हम। समझो <clears throat> कि सपोज कोई एक सरफेस है और सरफेस के ऊपर हमने किसी ब्लॉक को रखा हुआ है। अब ये ब्लॉक है उसको हम मूव कराना चाहते हैं। ठीक है, अब मैंने एकदम ज़रा सा फोर्स लगाया 0.0001 न्यूटन। अब इतना स्मॉल फोर्स है और अगर यही ऑब्जेक्ट वैक्यूम में होता तो ये मोशन में आ जाता, रेस्ट में से मोशन में आ जाता। तो यहाँ पे तो नहीं आया, यहाँ पे जब मैंने इतना फोर्स लगाया 0.0001 न्यूटन, ये तो हिला भी नहीं। <clears throat> तो मतलब क्या हुआ कि जब मैंने 0.0001 न्यूटन फोर्स लगाया तब कुछ ऐसा हुआ होगा कि ऑपोजिट डायरेक्शन में भी एग्जैक्ट उतना ही फोर्स लगा होगा। <clears throat> तो ये फोर्स क्या है, तो ये है स्टैटिक फ्रिक्शन, जो कि वेरिएबल रहता है। कैसे समझो कि <clears throat> यही सरफेस आप ऊपर ऊपर से देखोगे तो आपको लगेगा कि ये स्मूथ सरफेस है, बट अगर मैं उसको माइक्रो लेवल पे देखूं तो ये सरफेस मुझे इस तरह नज़र आएगी, एकदम माइक्रो लेवल पे। हाँ, और जो हमारी ऊपर की सरफेस है वो भी अगर मैं माइक्रो लेवल पे देखूं तो वो कुछ इस तरह नज़र आएगी। मतलब ये ब्लॉक आपको एकदम स्मूथ जो दिख रहा है वो एग्जैक्ट उतना स्मूथ होता नहीं है।
ठीक है, अब जब मैं यहाँ से इसको स्लाइड कराने की ट्राई करता हूँ तब ये जो स्मॉल स्मॉल गैप्स आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे छोटे छोटे गैप्स नज़र आ रहे हैं, वो एक दूसरे के अंदर फिट हो जाते हैं। ठीक है, जिसको हम बोलते हैं कोल्ड वेल्डिंग। कोल्ड वेल्डिंग मतलब यहाँ पे हमने कोई चीज़ को गर्म नहीं किया है, इसलिए नाम दिया है कोल्ड वेल्डिंग। ये जो छोटे-छोटे गैप्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं। अब कितने फोर्स से जुड़ेंगे, या तो उनको मतलब उनके बीच में जो बॉन्डिंग बन रहा है उनको तोड़ने के लिए कितना फोर्स चाहिए वो डिपेंड करेगा टाइप ऑफ सरफेस पे। अगर सरफेस ज़्यादा रफ है तो फिर फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा होगा, और ज़्यादा ही स्मूथ है तो फ्रिक्शनल फोर्स उतना ही कम रहेगा। ठीक है, अब समझो प्रैक्टिकली होता क्या है कि मैं ये डायरेक्शन में फोर्स लगाऊं, ये फोर्स है अप्लाइड फोर्स कैपिटल एफ, तब दो सरफेस के बीच में यहाँ पे ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स जनरेट होता है, और वो फोर्स कौन सा है, फ्रिक्शनल फोर्स। ठीक है, अब हम एक काम करते हैं, दोनों की वैल्यू लेके देखते हैं। सपोज मैंने ये फोर्स वन न्यूटन अप्लाई किया तो फ्रिक्शनल फोर्स भी यहाँ पे वन न्यूटन जनरेट हुआ। यहाँ पे मैंने टू न्यूटन अप्लाई किया, मतलब यहाँ पे टू न्यूटन जनरेट हुआ। यहाँ पे मैंने थ्री न्यूटन अप्लाई किया तो यहाँ पे थ्री न्यूटन जनरेट हुआ। यहाँ पे मैंने फोर न्यूटन अप्लाई किया, यहाँ पे भी फोर न्यूटन जनरेट हुआ, इसीलिए रेस्ट मोशन में, सॉरी ये जो ऑब्जेक्ट है वो मोशन में नहीं आया। यहाँ पे मैंने फाइव न्यूटन अप्लाई किया बट यहाँ पे रह गया फोर। यहाँ पे आपको कुछ लिमिट नज़र आएगी किसकी, फ्रिक्शनल फोर्स की, है ना। तो ये जो फ्रिक्शनल फोर्स बन गया, ये जो फ्रिक्शनल फोर्स बन गया वो मैक्सिमम पॉसिबल फ्रिक्शनल फोर्स है कि जो चार न्यूटन से आगे बढ़ा ही नहीं। और यहाँ पे बॉडी के ऊपर जो नेट फोर्स लगेगा वो applied force minus frictional force करोगे, मतलब five minus four that is one newton. तो वो वन न्यूटन उसके ऊपर नेट फोर्स हो गया और उसी हिसाब से उसके अंदर एक्सेलरेशन क्रिएट होगा। <clears throat> तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि जो फोर्स है स्टेटिक फ्रिक्शनल वो वेरिएबल है, मतलब इतने हिस्से तक बॉडी रेस्ट में है क्योंकि नेट फोर्स ज़ीरो है, बट ये जो लास्ट मोमेंट है उसमें नेट फोर्स ज़ीरो नहीं है, नेट फोर्स ज़ीरो नहीं है। अब इसका मतलब बॉडी है वो मोशन में आई। इसलिए होता है हर एक चीज़ के साथ, किसी भी बॉडी को आप मूव कराना चाहो तो इनिशियली आपको कुछ लिमिट से ज़्यादा फोर्स लगाना ही पड़ता है, ठीक है। और अगर उस लिमिट से ज़्यादा फोर्स लगाने में आप सक्सेसफुल रहे तो फिर वो बॉडी मोशन में आएगी। जैसे यहाँ पे सपोज एक टेन किलोग्राम का एक बहुत बड़ा ब्लॉक है, आप उसको धक्का दे के मूव कराना चाहते हो तो शायद हो गया आपसे। सेकेंड टाइम आपको टारगेट मिला, ये थाउजेंड किलो का ब्लॉक है जिसको आप धक्का दे के मूव कराने की ट्राई करोगे, नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि इसके लिए स्टेटिक फ्रिक्शन ज़्यादा था, इसके लिए स्टेटिक फ्रिक्शन कम था। <clears throat> धीरे धीरे क्वेश्चंस जनरेट होंगे। तो क्या दोनों की सरफेस में कोई डिफरेंस था? नहीं, मैं बोलूँगा दोनों के दोनों टाइम पे सरफेस भी सेम थी, तो फिर फ्रिक्शन अलग-अलग क्यों? तो यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि फ्रिक्शन है वो यहाँ पे जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगता है, सपोज ये एम जी, तो सरफेस है वो अपोजिट डायरेक्शन में नॉर्मल फोर्स लगाती है। लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी। तो वो फ्रिक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है? Normal force. इसीलिए यहाँ पे नॉर्मल फोर्स ज़्यादा होगा, यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स कम है, मतलब नॉर्मल फोर्स भी कम रहेगा। नॉर्मल फोर्स कम है तो फ्रिक्शनल फोर्स कम है, फ्रिक्शनल फोर्स कम है तो इजीली आप इसको मूव करा सकते हो, यहाँ पे नहीं करा सकते। <clears throat> ठीक है ना। तो धीरे धीरे सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे आ जाते हैं, जो हमारी जो नॉर्मल पहले बात चल रही थी उधर आ जाते हैं। चलो, तो ये जो एफ मैक्स है, हमने बताया ना कि अभी फ्रिक्शनल फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है नॉर्मल फोर्स, और अगर प्रोपोर्शनलिटी साइन रिमूव कर दे तो एक म्यू एस नाम का कॉन, अ, एक कांस्टेंट आएगा। तो एफ मैक्स इक्वल टू क्या है? म्यू एस इंटू एन। अब ये एफ मैक्स है मतलब मैक्सिमम फ्रिक्शनल फोर्स। जो नॉर्मल फ्रिक्शनल फोर्स होते हैं वो या तो लेस देन और इक्वल टू एफ मैक्स होते हैं, मतलब नॉर्मल फ्रिक्शनल फोर्स है वो लेस देन और equal to mu S into N रहते हैं। अब म्यू एस क्या है? तो म्यू एस है वो एक टाइप का कांस्टेंट है और वो कांस्टेंट का हम नाम दे सकते हैं कोएफिशिएंट ऑफ स्टेटिक फ्रिक्शन।
स्टैटिक फ्रिक्शन क्यों है? क्योंकि जब तक ऑब्जेक्ट मोशन में ना आए तब तक ये फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। <clears throat> ठीक है, जब तक ऑब्जेक्ट मोशन में ना आए तब तक ये फोर्स लगता है, इसलिए नाम दिया गया स्टैटिक फ्रिक्शन। ठीक है, और स्टैटिक फ्रिक्शन जो मैक्सिमम पॉसिबल है उससे अगर आपने ज़्यादा फोर्स अप्लाई कर दिया तो फिर ये ऑब्जेक्ट आ जाएगा मोशन में, और मोशन में आने के बाद इन दोनों में से कोई एक फोर्स लग सकता है ऑपोजिट डायरेक्शन में, स्लाइडिंग फ्रिक्शन या तो रोलिंग फ्रिक्शन। ठीक है, चलो यहाँ तक क्लियर होगा। ओके, तो देखो यहाँ पे आ जाते हैं। सबसे पहले देखो मैंने फ्रिक्शनल फोर्स यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा रखा हुआ है, देखो ये स्लाइड हो रहा है ना, उससे मैंने फ्रिक्शनल फोर्स की वैल्यू इंक्रीज़ की हुई है। ठीक है, मास हमने अभी रखा हुआ है 50 किलोग्राम। ठीक है, तो यहाँ पे देखो मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ। हाँ, तो देखो जैसे ही मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूँ वहाँ पे देखो applied force right hand side है, frictional force left hand side है, और दोनों इक्वल रहते। देखो जितना मैं ज़्यादा फोर्स लगा उतना ही पीछे की ओर फ्रिक्शनल फोर्स बढ़ता है। क्यों? क्योंकि ये कोल्ड वेल्डिंग है बिटवीन टू सरफेस, वो एक दूसरे को इतने फोर्स से पकड़ के रखती है। ठीक है, जैसे ही ये कोल्ड वेल्डिंग टूटेगा तो वो जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो कांस्टेंट रहेगा, और हमारा देखो फोर्स बढ़ा, यहाँ पे देखो सम ऑफ फोर्स में green arrow right hand side की ओर आया तो ये ऑब्जेक्ट मोशन में आएगा। देखो मतलब फ्रिक्शनल फोर्स की एक लिमिट है, फ्रिक्शनल फोर्स की एक लिमिट है। सपोज ये मैंने बहुत ज़्यादा रख दिया तो देखो ये मूव ही नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है ना। देखो फिर हद से ज़्यादा फोर्स लगा दिया तो अप्लाइड फोर्स बढ़ गया और ये ऑब्जेक्ट मोशन में आया। अगर मैंने ऊपर एक और ज़्यादा मास रख दिया तो, तो और ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा, तब ये हिलेगा। अभी तक नहीं हिल रहा है, देखो कैपेसिटी के बाहर चला गया, क्योंकि 250 न्यूटन नीचे की ओर फोर्स लग रहा है और उस हिसाब से फ्रिक्शनल फोर्स लगा। तो हमने <clears throat> 500 न्यूटन फोर्स लगाया तो फ्रिक्शनल फोर्स भी ऑपोजिट डायरेक्शन में 500 न्यूटन लगा। हाँ, अगर सरफेस को मैं थोड़ा स्मूथ कर दूँ तो देखो और स्मूथ करना पड़ेगा, और ज़्यादा स्मूथ। चलो देखो नेट फोर्स मिला, <clears throat> थोड़ी सरफेस स्मूथ हो गई तो नेट फोर्स हमें मिला और उसकी हेल्प से ये दोनों ऑब्जेक्ट आगे बढ़ रहे हैं।
ठीक है, मतलब किसी बॉडी को मूव कराने के लिए आपको जो इनिशियली मैक्सिमम फोर्स लगाना पड़ेगा वो बनेगा फ्रिक्शनल फोर्स। देखो यहाँ पे, यहाँ पे एग्जैक्ट आपने <clears throat> इक्वल फोर्सेस लगाए हुए हैं। ठीक है, <clears throat> फिर मोशन में आने के बाद भी फ्रिक्शन लगता है, बट वो काइनेटिक फ्रिक्शन होता है जिसकी वैल्यू थोड़ी कम रहती है। इसीलिए, इसीलिए किसी भी ऑब्जेक्ट को आप फर्स्ट टाइम जब मोशन में लाते हो तब ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ता है, उसके बाद थोड़ा कम फोर्स लगाओगे तब भी आप इजीली आगे बढ़ सकते हो, जैसे आप साइकिल चलाते हो। ठीक है, और ये छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट है जो आगे जाके बहुत बड़े कॉम्प्लेक्स अगर न्यूमेरिकल्स हैं तो उसमें भी आपको काम लगेंगे। ठीक है, तो मतलब जब ये मोशन में आ जाए उसके बाद स्टेटिक फ्रिक्शन है वो अपनी ड्यूटी ट्रांसफ़र करेगा काइनेटिक फ्रिक्शन को। तो अब बात करते हैं स्लाइडिंग फ्रिक्शन या तो काइनेटिक फ्रिक्शन। तो यहाँ पे स्लाइडिंग फ्रिक्शन और स्टेटिक फ्रिक्शन दोनों सिमिलर हैं। स्लाइडिंग फ्रिक्शन और स्टेटिक फ्रिक्शन दोनों सिमिलर हैं, बट जब हम एफ मैक्स मतलब जो maximum possible static frictional force था उससे अगर ज़्यादा फोर्स लगा देते हैं तो ऑब्जेक्ट मोशन में आता है, और मोशन में आता है तब जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है वो ये एफ मैक्स से डिक्रीज हो जाता है। इसीलिए हमने नाम अलग दे दिया स्लाइडिंग फ्रिक्शन या तो काइनेटिक फ्रिक्शन। मतलब जब ऑब्जेक्ट मोशन में रहता है तब जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है उसकी वैल्यू डिफरेंट रहती है। ठीक है, तो स्लाइडिंग फ्रिक्शन मतलब काइनेटिक फ्रिक्शन एफ के का फॉर्मूला सेम ऐसा ही है, म्यू के इंटू एन। तो यहाँ पे म्यू एस था coefficient of sliding friction, sorry static friction, यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन। ठीक है, दोनों में फ़र्क क्या रहता है, तो एक्सपेरिमेंट से हमें पता चला है कि जो स्टेटिक फ्रिक्शन है उसकी वैल्यू ज़्यादा रहती है और स्लाइडिंग फ्रिक्शन की वैल्यू कम रहती है। ठीक है, तो आपको ये स्टेटमेंट लिखने के बाद लिखना होगा कि यहाँ पे mu K is the coefficient of kinetic friction which depends only on surfaces in contact. ठीक है, दोनों में सिमिलरिटी क्या है static friction and sliding friction में? तो static friction and sliding friction दोनों एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट के ऊपर डिपेंड करते हैं कि दो सरफेस के बीच में कितना एरिया कांटेक्ट में रहता है। सपोज आप साइकिल चलाते हो तो भी आपको पता होगा कि जितने टायर ब्रॉड रहते हैं उतना ही फ्रिक्शनल फोर्स ज़्यादा लगता है, उतनी ही मोमेंटम गेन करने में हमें ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ता है। ठीक है, और जितने टायर है वो नैरो रहते हैं, एकदम पतले से रहते हैं, उतनी ही ज़्यादा स्पीड हम एक्वायर कर सकते हैं। ठीक है, <clears throat> तो ये हो गया स्लाइडिंग फ्रिक्शन या तो काइनेटिक फ्रिक्शन। अब किसी एक बॉडी के ऊपर सपोज हम फोर्स लगा रहे हैं, ये एक बॉडी है और उसके ऊपर जब हम फोर्स लगाते हैं और ये अगर मोशन में आ गई, तो मोशन में आई तो क्या हुआ, तो दो डिफरेंट सरफेस है उनके बीच में रिलेटिव मोशन होगी, ये एक सरफेस और ये एक सरफेस। तो दो सरफेस के बीच में जब रिलेटिव मोशन होती है तब ये काइनेटिक फ्रिक्शन जनरेट होता है एफ के। और अगर आपका फोर्स काइनेटिक फ्रिक्शनल फोर्स से ज़्यादा है तो एफ नेट रहेगा एफ माइनस एफ के, और उस हिसाब से अगर मैं एम ए लिख दूँ तो F minus F K, F net equal to मैंने क्या लिख दिया, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे बॉडी के अंदर जो एक्सेलरेशन क्रिएट होगा वो F minus F K divide by M होगा। इसमें भी अगर आपने जो फोर्स लगाया हुआ है उसको अचानक से आपने हटा दिया, चलो ज़ीरो कर दिया, तो if capital F equal to zero then acceleration equal to minus F K divide by M. तो जो एक्सेलरेशन है वो नेगेटिव क्लियर क्रिएट होगा और बॉडी है वो धीरे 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 रुक जाएगी, क्योंकि नेगेटिव एक्सेलरेशन का मतलब रहेगा डिक्रीज इन वेलोसिटी, और वेलोसिटी कंटिन्यूसली डिक्रीज होगी तो धीरे धीरे बॉडी है वो रेस्ट में आ जाएगी। ठीक है, चलो तो उतना याद रखना, when relative motion has begun, okay, तो काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा ही। ठीक है, मतलब यहाँ पे जो काइनेटिक फ्रिक्शन है वो मोशन को अपोज नहीं कर रहा है बट रिलेटिव मोशन को अपोज कर रहा है। याद रखना, अगर दो सरफेस कांटेक्ट में है और एक ही साथ एक ही वेलोसिटी से ट्रैवल कर रही है, ये भी और ये भी, दोनों की वेलोसिटी सेम है, तो दोनों के बीच में रिलेटिव वेलोसिटी आप काउंट करोगे तो वो हो गई ज़ीरो, और रिलेटिव वेलोसिटी नहीं है तो काइनेटिक फ्रिक्शन यहाँ पे नहीं है। ठीक है, तो फ्रिक्शनल फोर्स किसको अपोज करते हैं? मोशन को नहीं बट रिलेटिव मोशन को। क्लियर? और मोस्ट ऑफ द केसेस में आप स्टेटिक फ्रिक्शन का ज़्यादा यूज़ करने वाले हो यहाँ पे। ओके, थर्ड जो फोर्स है वो कौन सा है? थर्ड जो है वो रोलिंग फ्रिक्शन है। रोलिंग फ्रिक्शन की अगर बात करें तो अगर मैं पहले आइडियल केस की बात करूं तो देखो ऐसी कोई एक सरफेस है और जिसके ऊपर ऐसा कोई सर्कुलर ऑब्जेक्ट है, सपोज मैं डिस्क ले लूं, ठीक है, तो वो यहाँ पे कुछ इस तरह रह के रोल करता है। ठीक है, अब एट अ टाइम ये जो डिस्क है उसका एक ही पॉइंट कांटेक्ट में रहता है, ठीक है, और एक ही पॉइंट कांटेक्ट में रहता है तो अगली एक नैनो सेकेंड में सपोज ये पॉइंट है वो थोड़ा यहाँ पे ऊपर शिफ्ट हो गया, मतलब यहाँ पे ये सरफेस और ये पॉइंट के बीच में कोई, अ, फ्रिक्शन क्रिएट होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि एक ही पॉइंट अगर कांटेक्ट में है तो एरिया ऑफ कांटेक्ट हो जाएगा ऑलमोस्ट ज़ीरो, क्योंकि फिजिक्स में हम पॉइंट ऑब्जेक्ट इसी को बोलते हैं जिसके कोई, जिसका कोई डायमेंशन ना हो। ठीक है, मतलब क्या हुआ कि रोलिंग फ्रिक्शन है वो आइडियल कंडीशन के लिए रहता है ज़ीरो। ठीक है, और अगर प्रैक्टिकल सिचुएशंस देखो तो रोलिंग फ्रिक्शन लगता है, कैसे समझो, तो प्रैक्टिकल सिचुएशंस में देखोगे तो ये जो शेप होता है ना वो थोड़ा डिफॉर्म हो जाता है कुछ इस तरह। पहले एग्जैक्ट देखो ऐसे सर्कल था, बट प्रैक्टिकल सिचुएशंस में देखोगे तो जहाँ पे कांटेक्ट हो रहा है वहाँ पे शेप थोड़ा डिफॉर्म होता है और वहाँ पे एरिया ऑफ कांटेक्ट इतना बड़ा बनता है। देखो आपको दिख रहा है, तो एरिया ऑफ कांटेक्ट मिलेगा, और वो इंक्रीज हो गया तो फ्रिक्शनल फोर्स भी इंक्रीज होगा, मतलब रोलिंग फ्रिक्शन ऐसी कंडीशंस में लगेगा। जैसे कि कार चलाते हैं तो उनके टायर्स जो होते हैं वो थोड़े से दब जाते हैं, तो उनका शेप है वो थोड़ा डिफॉर्म हुआ, जिससे कि एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट इंक्रीज हुआ, तो उतना ही रोलिंग फ्रिक्शन बढ़ेगा। इसीलिए तो हम टायर के अंदर एयर भरते हैं ताकि जितना हो सके उतना कम डिफॉर्म हो, और जितना हो सके उतना कम डिफॉर्म होगा तो एरिया ऑफ कांटेक्ट थोड़ा कम रहेगा, तो फ्रिक्शन भी कम रहेगा। अगर टायर की हवा निकल गई है तो ज़्यादा डिफॉर्म होगा, ज़्यादा एरिया सरफेस के साथ कांटेक्ट में आएगा तो ज़्यादा फ्रिक्शन क्रिएट होगा। ठीक है, तो ये है रोलिंग फ्रिक्शन। और रोलिंग फ्रिक्शन की वैल्यू जो हमने यहाँ पे देखा था स्टेटिक फ्रिक्शन, यहाँ पे देखा स्लाइडिंग फ्रिक्शन, उससे भी कम रहती है। इसीलिए <clears throat> हम जितने भी व्हीकल्स हैं उनके टायर है वो सर्कुलर शेप में बनाते हैं। ठीक है, और रोलिंग फ्रिक्शन का जो ओरिजिन है, मतलब कैसे जनरेट होता है, वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स है sliding friction and static friction की कंपैरिजन में। ठीक है, तो यहाँ पे रोलिंग फ्रिक्शन के लिए सिर्फ आपको इतना ही पढ़ना है, और आप जब हायर स्टडीज़ करोगे तब थोड़ा डिटेल में आएगा। क्लियर? <clears throat> तो रोलिंग फ्रिक्शन के एप्लीकेशंस है वो आपको टेक्स्ट बुक में दी हुई है। ठीक है, जैसे कि एक बॉल बेरिंग आप रख दोगे मूविंग पार्ट्स के बीच में, तो वहाँ पे काइनेटिक फ्रिक्शन की जगह पे लगेगा रोलिंग फ्रिक्शन। और रोलिंग फ्रिक्शन है तो थोड़ा जो मोशन है उसको अपोज करने का जो फैक्टर है वो थोड़ा कम हो जाएगा। ओके, तो फ्रिक्शन के कुछ एडवांटेजेस भी है, डिसएडवांटेजेस भी है, वो भी आपको टेक्स्ट बुक में दिए हुए हैं। एडवांटेजेस में क्या-क्या रहेगा कि फ्रिक्शन की वजह से ही हम चल सकते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप स्टॉप करना चाहो तो फ्रिक्शन की हेल्प से आप कर सकते हो। ठीक है, विदाउट फ्रिक्शन, ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट की मोशन के ऊपर हमारा कंट्रोल नहीं रहता। और कुछ कुछ ऐसे भी पॉइंट्स है जो डिसएडवांटेज में आप लिख सकते हो, जैसे कि इलेक्ट्रिक वायर है तो उसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट जब पास होता है तब भी कोलिजन होता है, तब फ्रिक्शन क्रिएट होता है, फ्रिक्शन क्रिएट होता है जिसकी वजह से हीट जनरेट होती है। ठीक है, फिर बहुत सारे मैकेनिकल पार्ट्स ऐसे होते हैं जो मूविंग पार्ट्स होते हैं जिसके अंदर भी स्लाइडिंग फ्रिक्शन जनरेट होता है और जिसकी वजह से उनकी मोशन है वो अपोज होती है और मैक्सिमम एनर्जी, अप्लाइड एनर्जी है वो हीट के फॉर्म में डिसिपेट होती है। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं। आप एडवांटेज ऑफ फ्रिक्शन और डिसएडवांटेजेस ऑफ फ्रिक्शन में बहुत कुछ लिख सकते हो। ठीक है, चलो तो यहाँ तक रखते हैं आज। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखने वाले हैं circular motion. Okay, circular motion on a level road भी देखना है और ऑन अ बैंक्ड रोड, मतलब थोड़ा स्लोप वाला रोड होगा उसके लिए भी, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में वो देख लेंगे। और एक और टॉपिक है सॉल्विंग प्रॉब्लम्स इन मैकेनिक्स, ये भी कंटिन्यू कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद सम एग्जांपल्स और फिर एक्सरसाइजेस का सॉल्यूशन, ठीक है। चलो यहाँ तक रखते हैं। अगर किसी को कोई डाउट है तो एनी टाइम कांटेक्ट कर सकते हो। आज जो पढ़ाया है उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेटिक फ्रिक्शन है, जो आपको आगे पता चल जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ तक रखते हैं। Thank you.